हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और बिल्कुल स्टार्टिंग में मैंने आपको Chrysanthemum दिखाए हैं क्योंकि इसी की बहार चल रही है अभी हमारे गार्डन में। तो आज के वीडियो का टॉपिक है कि आखिर इन खूबसूरत से फ्लावर जो कि बरसात की मार से बहुत जल्द स्पेंड हो रहे हैं, इनको हम नेक्स्ट सीज़न के लिए कैसे बचाते हैं। और स्पेशली मैं अपना ट्रिक बताऊंगी, जो भी आपको बताते हैं वो अपना ही ट्रिक बताएंगे कि वो कैसे बचाते हैं अपने नए अगले साल को, अगले साल तक के लिए इनको प्रिजर्व करने के लिए। और साथ में ही मैं जो कुछ क्वेश्चन इसके लिए आ रहे हैं ना, क्या इनमें से सेकंड बार हम ब्लूम ले सकते हैं या नहीं, वो भी मैं बताऊंगी। और इससे कैसे हम इनको कट करें जैसे कि ये सेकंड बार ब्लूम करें। और उसके साथ में ही हम देखेंगे कि मैं कैसे इनको सेव करती हूँ पूरे साल के लिए और फिर कैसे कटिंग से तैयार करती हूँ नेक्स्ट ईयर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और देखिए ये जो है Chrysanthemum अभी तो बडिंग पे हैं और मेरे यहाँ पूरी रात से जो अभी आप मौसम देख रहे हैं, अभी तो बज रहे हैं पाँच से छः के करीब में हो रहे हैं शाम के, लेकिन पूरी आ, समय में अभी धुंध है और काफ़ी तेज़ बारिशें हुई हैं, जिसके बाद में अब ये गुलदाउदियाँ बहुत जल्द हमारे गार्डन से जाने वाली हैं। और आप लोग के भी मोस्टली कमेंट यही आ रहे हैं कि आखिर आप कैसे सेव करती हैं अपने Chrysanthemum को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वही Chrysanthemum है जो कि हमारे सेंटर गार्डन में लगे हुए थे। तो देखिए ये है वही। अब इनके फ्लावर्स देख लीजिए, धीरे धीरे स्पेंड हो रहे हैं और बिल्कुल बदरंग से हो गए हैं। तो अब हमें इनको हटाना है क्योंकि अगर ये अब बहुत ज़्यादा दिन तक अपने प्लांट्स पर रहे ये फ्लावर तो होगा क्या ना, इसमें पेस्ट अटैक करेंगे और इसमें फंगस लगेगा और जिससे आपका पूरा प्लांट सफ़र करेगा। और अगर एक बार प्लांट में कोई भी फंजी फंगस या पेस्ट लग गए तो उनको बचा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसीलिए समय रहते ही इनको आप सेव कर लीजिए। देखिए इस तरीके के अब फ्लावर होने लगे हैं धीरे धीरे। ये जो राउंड आप देख रहे हैं यहीं से फंगस स्टार्ट होती है और धीरे धीरे पूरे प्लांट में आ जाती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो फ्लावर्स, जो रीब्लूमिंग की आप लोग बात कर रहे हैं कि गुलदाउदी में एक बार फ्लावर आने के बाद में क्या उनमें फ्लावरिंग आती है, तो जी हाँ फ्रेंड्स, आप इनको कट करेंगे तो एक बार अभी अगर आप अच्छा सा फर्टिलाइज़र दे देंगे तो फरवरी में आपको फ्लावर मिल जाएंगे, पर इस अमाउंट में नहीं मिलेंगे। अब आपको जो फ्लावर मिलेंगे दस बारह फ्लावर या पंद्रह फ्लावर, ज़्यादा से ज़्यादा बीस से पच्चीस फ्लावर ही मिलेंगे। तो वो फ्लावर पाने के लिए आपको करना क्या है, तो अभी आप एक डाल पकड़िए, जैसे ये आपने देखा, यहाँ से आपको कट कर देना। देखिए यहाँ से कोई शूट्स नहीं आई है, तो यहाँ से आपको इस तरीके से एक एक ब्रांच पकड़ते हुए यहाँ से ऐसे देखिए ये कट करना है। जहाँ से फ्लावर के सूट्स नहीं है वहाँ से आपको ये कट करना है। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से आप कट कर लेंगे, अपने सारे ही प्लांट को डेड हेड कर लेंगे। जहाँ से देखिए ये स्टेम पे फ्लावर है तो ये यहाँ से आपको कट करना है, ये पूरे बंच में फ्लावर है तो ये यहाँ नीचे से कट करना है। तो इस तरीके से आपको रीब्लूमिंग मिल जाएगी। तो ये तो बात होगी रीब्लूमिंग की, क्योंकि आप लोग के क्वेश्चन थे, पर मैं कभी भी रीब्लूमिंग नहीं लेती हूँ अपने Chrysanthemum से। अगर आप रीब्लूमिंग लेंगे, प्लांट्स को काफ़ी सफ़र करना पड़ता है, वो हेल्दी नहीं रह जाते हैं, तो इसलिए मैं तो कभी नहीं लेती हूँ। मैं अब आप अपना सेव करने का तरीका बताती हूँ, क्योंकि मुझे ये प्लांट्स बहुत पसंद है। मैं नहीं, देखिए दो प्लांट्स रखे हैं, इनको मैं सेव करूँगी और सारे को मैं थ्रो आउट कर देती हूँ, मतलब पूरा मट्टी से निकालती हूँ, इनकी मट्टी स्लाइस करके इनके गमलों में मैं पिटूनिया लगाऊंगी। तो अब देखिए मैंने हेल्दी प्लांट्स कैसे चूज़ किया है, आपको अगर दिख रहा हो, देखिए नीचे में ये देखिए काफ़ी, अ, न्यू सूट्स आ रहे हैं, तो ये देख रहे हैं। अब ये जितने न्यू सूट्स आ रहे हैं ना, यही हमारे हेल्दी प्लांट बनेंगे जिनसे हमको आगे कटिंग मिल सकती है। तो मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले अपना, अ, जो है सीज़र लूँगी और ये देखिए ये नीचे से मैं स्टिक निकालूँ पहले, ये देखिए स्टिक्स मैंने निकाल दी। अब देखिए मुझे काटना कहाँ से, ये जो पुरानी वाली ब्रांच है ना, ये, ये देखिए एक ही प्लांट लगा हुआ है और यही ब्रांच को मुझे कट कर देना है। तो ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से ये मैंने पूरा प्लांट कट कर दिया, थोड़ी सी और है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो मेन ब्रांच थी ना उसको मैंने यहाँ से कट कर दिया। अब हम करेंगे क्या, ये फ्लावर्स को मैंने अब हटा दिया और इनको बल्कि इसी तरीके से मैं धूप में सूखने देती हूँ और इन्हीं से मैं पत्तियों की खाद बनाती हूँ। इनको चार पाँच दिन की अच्छी सी धूप दूंगी, उसके बाद कंपोस्ट बिन में डाल के सिर्फ पत्तियों से ही मैं कम जो है अपना कंपोस्ट तैयार करूँगी, जो कि मुझे अजेलिया और फूशिया इन सब में काम आता है। तो देखिए ये हमारा हेल्दी प्लांट तैयार हो गया। तो अब हम इसकी करेंगे डिगिंग। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से हम डिगिंग कर लेंगे। ये अभी इस टाइम अब आपको सिर्फ यहाँ पे जो खाद ऐड करना है वो है वर्मी कंपोस्ट या काउडंग मैन्योर। इसके अलावा अब आप इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे और वो अभी मैं ऐड नहीं करने वाली हूँ क्योंकि मेरे पास सारा ही मटेरियल ख़त्म हो चुका है, सारा मट्टी और सब में। तो अब जल्दी ही एक दो दिन में अगर मेरे पास वो आ जाता है तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी, क्योंकि आप लोग के क्वेश्चन थे काफ़ी, क्योंकि मेरे स्पेंड हो रहे हैं, तो आप बताइए कि इनको कैसे सेव करना है। बस एज it इनको सेव करना है। अब देखिए मैं मार्किंग करती हूँ इस पर। आ, ये जो मैंने प्लांट है ये मेरा ट्वेल्व नंबर का है क्योंकि मैंने सभी को एक अलग नंबर दिया हुआ है। तो देखिए इसी तरीके से मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ। ट्वेल्व नंबर आपको दिख नहीं रहा है, ये देखिए मैंने लिख दिया है ट्वेल्व नंबर। उससे होता क्या है ना, जब मैं कटिंग्स लगा रही होती हूँ ना तो एक ही प्लांट के बहुत सारे प्लांट नहीं तैयार हो जाते हैं। तो ये ट्वेल्व नंबर का है और उसके बाद में इसमें हो गया। अब इसमें मैंने कलर वो यूज़ किया है मार्किंग करने के लिए जो कि पानी से बहे नहीं। ये इनेमल पेंट है, पानी से बहता नहीं है, इससे मैं हमेशा ही मार्किंग कर लेती हूँ। और इसमें अभी जब मेरे पास वर्मी कंपोस्ट आएगा तो मैं दे दूँगी। अब मैं इस पर फंजीसाइड का स्प्रे करूँगी। जैसे मैं सभी प्लांट्स पे, क्योंकि बारिश हुई है तो सभी पे ही करना है हमको फंजीसाइड का स्प्रे, तो मैं इन पे भी स्प्रे करूँगी और सेम यही प्रोसेस मैं इस पे भी अपनाने वाली हूँ। उसके बाद में फरवरी में इनकी मैं फिर से सेमी प्रूनिंग कर दूंगी, पूरी इस तरीके से कट कर देती हूँ और वहाँ पे फिर से एक से डेढ़ मुट्ठी इतने बड़े गमले में मैं वर्मी कंपोस्ट ऐड करती हूँ और फंजीसाइड का स्प्रे करती हूँ। और जून के महीने में मैं हल्की सी प्रूनिंग करती हूँ जिससे मुझे नए सूट्स मिल जाए कटिंग लगाने के लिए, और जुलाई में मैं इनकी कटिंग लगाती हूँ और वो मैं आपके साथ में शेयर करती हूँ। तो बस फ्रेंड्स, ये सिंपल सी ट्रिक्स है कि इस तरीके से आप इनको सेव कर सकते हैं। मैंने बता दिया, मैं रीब्लूमिंग नहीं लेती हूँ अपने प्लांट को, बल-, बिल्कुल मैं इस तरीके से सेव करती हूँ, क्योंकि कई लोगों के कमेंट है कि मैम इस तरीके से सेव करते हैं तो मेरे प्लांट जो हैं वो चलते नहीं हैं। तो जी हाँ फ्रेंड्स, इस बार आप जो है इनसे रीब्लूमिंग ना लेके इस तरीके से सेव करिए। पूरे म-, जो पुराने प्लांट हैं उनको कट कर दीजिए, नए प्लांट्स को रहने दीजिए और कुछ ही दिन में देखेंगे काफ़ी घना ये आपका भी प्लांट हो जाएगा। बहुत ग्रीनरी ऐड करता है आपके समर में। तो इसी तरीके से अब आप भी अपना, अ, Chrysanthemum का प्लांट ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में। तो होप करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब आप भी अपने प्लांट से रीब्लूमिंग के चक्कर में नहीं रहेंगे, इनको सेव करेंगे और नेक्स्ट ईयर अपने इसी प्लांट से एक नहीं दो नहीं करीबन 20-25 तो प्लांट आप आराम से बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी टॉपिक के साथ में मैं आप सबसे ले रही हूँ विदा। नेक्स्ट टॉपिक पे फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.